नमस्कार साथियों, मैं नरेंद्र आप सभी साथियों का GK CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं आप सब लोग? मैं आशा करता हूं कि आप और आपका परिवार स्वस्थ और सकुशल होंगे। तो चलिए बात करते हैं आज के इस क्लास की। तो साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा सामान्य हिंदी की जो आपकी क्लास है ये रेगुलर चल रही है और इस सेशन में अभी तक हमने भाषा और व्याकरण के बारे में बात किया, वर्ण वर्णमाला के बारे में बात किया, स्वर और स्वरों के वर्गीकरण के बारे में बात किया। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे व्यंजन क्या होते हैं, व्यंजन के कितने प्रकार होते हैं, है ना, व्यंजन का मुख में उच्चारण स्थान क्या है, और इन सभी बिंदुओं को हम लोग विस्तार से देखेंगे और सभी बिंदुओं को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो बहुत ही शानदार क्लास होगी, बहुत ही शानदार तरीके से बिल्कुल बेसिक से आपकी ये क्लास शुरू होने वाली है। तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दें और जो भी साथी चैनल पे नए आते हैं सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद में आपको बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि न्यू और लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय के अनुसार मिलता रहे। क्लास अगर आपको पसंद आती है क्लास को लाइक कीजिए, अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्लास आपको कैसा लगा। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और अगर आपने इससे पहले की क्लासों को नहीं देखा है तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि अभी तक हमने वर्णमाला में स्वर और स्वरों के वर्गीकरण के बारे में पढ़ लिया है, वर्ण और वर्णमाला के बारे में बात कर लिया है और आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं व्यंजन के बारे में, है ना, जिसे अंग्रेजी में कॉन्सोनेंट कहा जाता है। तो चलिए बात करते हैं व्यंजन क्या होते हैं और कॉन्सोनेंट क्या होते हैं। तो जैसा आप जानते हैं, पिछली क्लास अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे हमने बात किया था कि वर्णमाला में वर्णों को जो है दो भागों में बांटा गया है, एक आपका स्वर होता है और एक आपका व्यंजन होता है। ठीक है, स्वर वे होते हैं जो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, इनको बोलने के लिए किसी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और व्यंजन के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं क्या होता है व्यंजन। तो व्यंजन को अंग्रेजी में कॉन्सोनेंट कहते हैं और ऐसे वर्ण को जिनको बोलने के लिए स्वरों की आवश्यकता होती है, अर्थात वे वर्ण जो स्वर के सहारे बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। तो व्यंजन क्या होते हैं? व्यंजन ऐसे वर्ण होते हैं जिनको बोलने के लिए की आवश्यकता होती है, अर्थात हम ये कह सकते हैं कि वे वर्ण जो स्वर के सहारे बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। और जबकि स्वर जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं, स्वतंत्र ध्वनि होती है, उनको बोलने के लिए किसी की सहायता की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, कामता प्रसाद गुरु जी के अनुसार हिंदी वर्णमाला में कुल व्यंजनों की संख्या जो है वो तैंतीस है। कामता प्रसाद गुरु जी ने बताया है कि हिंदी वर्णमाला में कुल व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। तो इन तैंतीस व्यंजनों के बारे में हम लोग विस्तार से बात करेंगे। और आपके मन में ये डाउट होगा और आपका जो दिमाग है वो ये सोच रहा होगा कि हिंदी वर्णमाला में पहले स्वर को क्यों रखा गया और बाद में व्यंजन को क्यों रखा गया, ऐसा क्यों नहीं किया गया कि पहले व्यंजन थे फिर बाद में स्वर को रखा जाता। तो इसके पीछे जो कारण है साथियों वो ये यही है कि जो पाणिनि महोदय थे उन्होंने क्या किया था कि वर्णों को व्यवस्थित और क्रमबद्ध तरीके से रखने का प्रयास किया था। और उन्होंने ये पाया था कि जब हम लोग स्वर का उच्चारण करते हैं तो वायु जो होती है वो वो मुख में बाधित नहीं होती है, है ना। जब स्वरों का उच्चारण किया जाता है तो वायु मुख में बाधित नहीं होती है, इसलिए वर्णमाला में स्वरों को पहले रखा गया। इसलिए वर्णमाला में क्या किया गया, स्वरों को पहले रखा गया, क्योंकि स्वर को उच्चारण करने समय या स्वर को बोलने के लिए किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाती है, है ना। ये स्वतंत्र ध्वनियाँ होते हैं, इनको आप बोल सकते हैं, इनको बोलने के लिए किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाती है। लेकिन जो व्यंजन होते हैं उनके उच्चारण में वायु जो होती है वो मुख में बाधित होती है, इसलिए वर्णमाला में व्यंजन को बाद में रखा गया है, है ना। व्यंजन को बोलते समय स्वर की सहायता ली जाती है, है ना। इस वजह से व्यंजन को जो है वर्णमाला में बाद में रखा गया है। तो I hope आपका ये डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम लोग बात करते हैं व्यंजन के प्रकार के बारे में। तो साथियों व्यंजन के जो पांच प्रकार हैं, ठीक है। इसमें पहला है आपका स्पर्श व्यंजन, दूसरा है अंतस्थ व्यंजन, तीसरा है ऊष्म व्यंजन, चौथा है संयुक्त व्यंजन और पांचवा है उत्क्षिप्त व्यंजन। तो इन पांचों व्यंजन के प्रकारों के बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्पर्श व्यंजन क्या होते हैं। तो स्पर्श व्यंजन की बात करें तो स्पर्श का अर्थ होता है छूना, छूना यानी टच करना, है ना। तो जब किसी व्यंजन को बोलते समय जीभ मुख के किसी विशेष उच्चारण स्थान जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दांत को छुए तब ऐसे व्यंजन को स्पर्श व्यंजन कहते हैं। कहने का मतलब यह है साथियों, स्पर्श व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जिनका उच्चारण करते समय या जिनको बोलते समय हमारी जो जीवा है वो मुख में कुछ विशेष स्थानों को जब टच करती है तो इस प्रकार के व्यंजन को स्पर्श व्यंजन कहते हैं। और ये विशेष स्थान आपका कंठ हो सकता है, तालु हो सकता है, मूर्धा हो सकता है, दांत हो सकता है। तो ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय जीभ मुख के किसी विशेष उच्चारण स्थान को स्पर्श करती है, इस प्रकार के व्यंजन को स्पर्श व्यंजन कहते हैं, ठीक है।
यहाँ पे कंठ और तालु, मूर्धा, दांत, ये चार विशेष स्थान के बारे में बताया गया है। इसमें जो दो विशेष स्थान है, तालु और मूर्धा। तालु और मूर्धा में बहुत सारे साथियों को दिक्कत होती है, वो समझ नहीं पाते हैं कि तालु क्या होता है और मूर्धा क्या होता है। तो तालु और मूर्धा में आपको अंतर पता करने के लिए, इनके बीच क्या डिफरेंस है ये पता करने के लिए आप अपनी एक उंगली को मुंह के अंदर ले जाकर उसे गोल गोल ऊपर घुमाइए। जो आपका ऊपरी छत्ता है मुंह का, जो दांत के ऊपर वाला छत है, उसके चारों ओर आप अपनी उंगली को घुमाइए। जब आपकी उंगली किसी चिकने सतह को टच करती है तो इसका मतलब ये है कि वो आपका तालु है, उससे हम क्या कहते हैं, तालु कहते हैं। और जब आपकी उंगली किसी खुरदरे सतह को टच करती है तो उसका मतलब है कि वो स्थान जो है वो मूर्धा है। मूर्धा आपके दांत के जस्ट पास में होता है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे खुरदरा खुरदरा सतह होता है, ठीक है। और जो तालु है आपका वो जीभ के पक्ष भाग के ऊपर है, यानी एकदम पीछे वाला भाग है वो ऊपरी छत का, और वो चिकनी सतह होगी वो, है ना, वो बहुत चिकना सतह होगा, तो वो आपका तालु कहलाता है। तो I hope आपको मूर्धा और तालु में डिफरेंस जो है वो अंतर जो है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं आगे, स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं। तो स्पर्श व्यंजनों को पांच वर्गों में बांटा गया है और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं, अतः कुल मिलाकर पच्चीस वर्ण होते हैं। अर्थात स्पर्श व्यंजनों की जो संख्या है वो पच्चीस होती है और प्रत्येक वर्ग का नाम उसके प्रथम वर्ण के द्वारा लिखा जाता है, इसलिए इसे वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं। वर्गीय व्यंजन क्यों कहते हैं? अगर आप देखिए, अगर इसके चारों ओर आप एक रेखा खींचते हैं इस प्रकार से, ठीक है, इसके चारों ओर अगर आप रेखा खींचते हैं तो आप देखेंगे ये आपके पाँच पाँच होते हैं, इधर भी पाँच, इधर भी पाँच, इधर भी पाँच और इधर भी पाँच। तो हम जानते हैं कि वर्ग के चारों ओर की भुजा जो होती है वो समान होती है, तो इस प्रकार से इसे जो है वर्गीय व्यंजन कहा जाता है, क्योंकि इसके चारों तरफ पांच पांच वर्ण होते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इसे वर्गीय व्यंजन क्यों कहा जाता है ना। तो हमने देखा कि स्पर्श व्यंजनों को पांच वर्गों में बांटा गया है और ये पांच वर्ग जो है आपके वो कुछ इस प्रकार हैं: क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और पा वर्ग। इन पांच वर्गों में स्पर्श व्यंजनों को बांटा गया है और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं। प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं। अगर इनका हम टोटल करें तो कुल मिलाकर पच्चीस वर्ण होते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि स्पर्श व्यंजनों की संख्या जो है वो पच्चीस है, ठीक है।
अगर क वर्ग की बात करें तो इसमें क ख ग घ ण, और च वर्ग की बात करें तो च छ ज झ ञ, और ट वर्ग की बात करें तो ट ठ ड ढ ण, ता वर्ग की बात करें तो ता था दा धा ना, पा वर्ग की बात करें पा फा बा भा मा। ये कुल मिलाकर आपके पच्चीस वर्ण होते हैं। ठीक है, तो क वर्ग यानी ये प्रत्येक वर्ग का जो पहला वर्ण है इसके आधार पे इसका नाम दिया गया है। पहला वर्ण क है तो ये क वर्ग है, पहला वर्ग च है तो ये च वर्ग का है, पहला वर्ण ट है तो ये ट वर्ग है, पहला वर्ण ता है तो ये ता वर्ग है, और पहला वर्ण फा है सॉरी पा है तो पा वर्ग है। इस प्रकार से स्पर्श व्यंजनों को विभाजन किया गया है और ये कुल मिला के पच्चीस होते हैं। ठीक है, तो I hope साथियों आपको स्पर्श व्यंजन समझ में आया होगा। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कि स्पर्श व्यंजनों के उच्चारण स्थान किस प्रकार से हैं। हमने ये तो जान लिया कि स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं, पच्चीस होते हैं, पाँच पाँच वर्ग में होते हैं, प्रत्येक वर्ग में पाँच पाँच वर्ण होते हैं। ठीक है, अब हमको ये जानना है कि स्पर्श व्यंजनों का जो उच्चारण स्थान है मुख्य के अंदर वो किस प्रकार है, कौन से वर्ग का उच्चारण स्थान कौन सा है, इन सभी बातों पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क वर्ग का। तो क वर्ग में आप जानते हैं क ख ग घ ण ये आता है। तो जो क वर्ग है इसका उच्चारण स्थान कंठे अर्थात कंठ से होता है। क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ से होता है। च वर्ग की बात करें तो च वर्ग का उच्चारण स्थान तालव्य अर्थात तालु से होता है। और तालु के बारे में मैंने आपको बताया कि मुंह के भीतर ऊपरी छत का जो पिछला भाग होता है वो तालु कहलाता है। तो चा वर्ग का उच्चारण स्थान तालव्य है, क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठे है और ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धन्य है अर्थात मूर्धा है, जो कि मुंह के ऊपर ऊपरी छत का अगला भाग होता है जिसे मूर्धा कहते हैं। तो ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धा है। ता वर्ग का उच्चारण स्थान दांत से होता है यानी दंत्य है, और पा वर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ्य अर्थात ओठों से है। तो इस प्रकार से प्रत्येक वर्ग का अलग अलग उच्चारण स्थान है और इस वजह से का वर्ग को कंठीय व्यंजन भी कहा जाता है, चा वर्ग को तालव्य व्यंजन कहा जाता है और टा वर्ग को मूर्धन्य व्यंजन कहा जाता है और ता वर्ग को दंतीय व्यंजन कहा जाता है और पा वर्ग को ओष्ठ्य व्यंजन कहा जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किस वर्ग को जो है कंठीय वर्ग कहा जाता है या कंठव्य व्यंजन कहा जाता है, तो क वर्ग को। अगर तालव्य व्यंजन के बारे में पूछा जाए तो चा, छा, जा, झा, इया ये आपके तालव्य व्यंजन है। टा वर्ग आपका मूर्धन्य व्यंजन कहलाता है, ता वर्ग आपका दंतीय व्यंजन कहलाता है और पा वर्ग आपका औष्ठीय व्यंजन कहलाता है। तो I hope आपको याद हो गया होगा और आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। तो चलिए साथियों, मैं चित्र के माध्यम से भी आपको समझा देता हूं कि स्पर्श व्यंजनों का उच्चारण स्थान क्या होता है। तो सबसे पहले हम क वर्ग की बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ होता है। यहाँ पे आपका कंठ होता है और कंठ के चारों तरफ आपके स्वरतंत्री होती है, ठीक है। तो यहाँ से उच्चारण स्थान होता है कंठ क वर्ग का, है ना। क वर्ग को हम लोग कंठीय व्यंजन भी कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं ता वर्ग की, है ना, सॉरी च वर्ग की बात करते हैं पहले। तो च वर्ग का जो उच्चारण स्थान है वो तालु से होता है और ये आप देख सकते हैं कि जो मुंह के ऊपरी छत का पिछला भाग है, है ना, इस पिछले भाग को तालु कहते हैं। ये चिकनी सतह को तालु कहते हैं और यहाँ से च वर्ग का उच्चारण स्थान होता है, अर्थात च वर्ग को तालव्य व्यंजन भी कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं आपका जो ट वर्ग है, है ना, ट वर्ग जो है आप देख सकते हैं यहाँ से ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धन्य से होता है। ये आप देख सकते हैं, ये जो ऊपरी छत होती है इसका जो अगला भाग होता है ये मूर्धा कहलाता है, मूर्धन्य कहलाता है। तो ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धन्य से होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं आपका जो त वर्ग होता है, कहाँ पे है त वर्ग, ये देखिए, ये दिख रहा है आपको त वर्ग, ये इसका जो उच्चारण स्थान होता है वो दांत से होता है, दंते से, इसलिए इसे दंते व्यंजन भी कहते हैं, ठीक है। तो त वर्ग का उच्चारण स्थान दंते से होता है, इसलिए इसे दंते व्यंजन भी कहते हैं, ठीक है। और इसके बाद आपका आता है प वर्ग। तो प वर्ग की बात करें तो ये इसका जो उच्चारण स्थान होता है वो ओठों से होता है, इसलिए इसे ओष्ठीय व्यंजन कहते हैं, है ना। ये आपका प वर्ग का उच्चारण स्थान है। तो इस प्रकार हमने देखा कि क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ से होता है, च वर्ग का उच्चारण स्थान तालु से होता है और ट वर्ग का उच्चारण स्थान आपके मूर्धन्य से होता है, यानी इसे मूर्धन्य व्यंजन भी कहते हैं। और त वर्ग का उच्चारण स्थान दांतों से होता है, इसे दंत्य व्यंजन कहते हैं। प वर्ग का उच्चारण स्थान आपके होठों से होता है, इसलिए इसे होष्ठीय व्यंजन कहते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा और इस चित्र के माध्यम से आप बहुत अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है।
तो I hope साथियों आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी और आपको सभी बिंदु समझ में आए होंगे। इस क्लास में हमने सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में चर्चा किया और स्पर्श व्यंजन के बारे में हम लोगों ने बात किया। अब आपके जो इसके अलावा बचते हैं अंतःस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन और उत्क्षिप्त व्यंजन, आने वाले दो क्लासों में हम लोग इसको भी कंप्लीट करेंगे। आज की इस क्लास में बस इतना ही। आज की इस क्लास में हम लोगों ने व्यंजन के बारे में बात किया, व्यंजन के प्रकारों के बारे में बात किया और इसमें सबसे पहले हम लोगों ने स्पर्श व्यंजन के बारे में बात किया। तो आज की इस क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। और सबसे ज़रूरी बात साथियों, क्यों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने सभी साथियों में क्लास को शेयर कीजिए, क्लास को लाइक कीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।